अच्छा सुनते हैं, एक किसान था, जो परमात्मा से दुखी और परिशान था, क्योंकि कभी तेज बारिश से, कभी ओरले से, कभी आंधी तूफान से उसकी फसल थोड़ी बहुत खराब हो जाती थी, और एक दिन नराज होकर उसने परमात्मा से कहा कि आप ईश्वर हैं, ल किसान खुश, उसने गेहूं की फसल बोई, जब धूप चाही, जब धूप मिली, जब पानी जहा बारिश मिली, लेकिन उसने तेज आंधी, ओले, तूफान, इन सब को कभी आने ही नहीं दिया, किसान बहुत खुश था, क्योंकि ऐसी फसल पहले कभी नहीं हुई थी, उसन काठा, देखा ये क्या, दिल पर हाथ रख कर बैढ़ गया, क्योंकि गेहूं की एक भी बाली में दाना ही नहीं था, इश्वर को फिर पुकारा, कि हे प्रभू, ये क्या हो गया, भगवान ने कहा, ये तो होना ही था, इन पौधों को तुमने केवल अच्छे-अच्छे मौ इन्हें संघर्षों और चुनोतियों से जूजने का कोई मौका ही नहीं मिला, इसी लिए ये खोक ले रह गया, जब आंधी आती है, तूफान आता है, और उसमें भी पौधा खड़ा रहता है, तो इसके अंदर का जो बल पैदा होता है, उससे एक बीज का जन्म होता है, ल लेकिन संघर्ष ही तो है, जो इनसान रूपी तलवार की धार को पैना करते हैं, जो हमें सक्षम बनाते हैं कुछ भी कर पाने के, कर गुजरने के, तो लाइफ में कभी भी कोई संघर्षय चुनोती आए, तो उससे घबराईए में, बलकि हसकर उसे वेलकम कीजिए, बी रोल मॉर्टल,